नमस्कार आप सुभी का स्वागत करती हूँ, आप देख रहे हैं भारत 24, मैं हूँ आपके साथ पूर्णिमा मिश्रा, शाम के 6 बच चुके हैं और वक्त है दहार का हातरस भगदर की जाच कर रही SIT की रिपोर्ट पर अब सवाल उठने लगे हैं BSP सुप्रीमो मायवती ने कहा कि SIT की रिपोर्ट घटना की गंभीरता के हिसाब से नहीं होकर राजनीती से प्रेरित ज्यादा लगती है SIT की रिपोर्ट पर सवाल इसी लिए उठ रहे हैं क्यूंकि जिस नरायन साकार उर्फ भोले बाबा ने अंद बिश्वास पहला कर लोगों को मौत की भगदर में धकेला उसका रिपोर्ट में जिक्र है ही नहीं SIT की रिपोर्ट में कहा गया कि घटना की असली वज़ा आयो जकों की लापरवाही है SIT ने इस थानिया प्रशासन को भी हादसे के लिए जिम्मदार माना साथी SIT ने कहा कि घटना में किसी साज़िश से इंकार नहीं किया जा सकता है गहराई से जाज की जरूरत है करीब करीब क्लीन चिट दीज गई है इसे बाबा का सियासी रसूख ही कहेंगे कि अगर मायावती को छोड़ दिया जाए तो किसी भी नेता ने भोले बाबा को सीधे घटना के लिए जिम्मदार नहीं बताया है प्रशासन से लेकर सियासी पार्टियां बाबा को लेकर खामोश नजर आती है सबसे पहले इस मामले में आई ट्रतिक रिया है और उसके बाद धार में सवालों का जिकर कि सिर्फ बाबा पे नहीं हर उस वेक्ति पे जो इस गड़ना करम में सामिल और सबसे पहले इसकी सीबी जांच होनी चाहिए मुगदमा तो लिखवा दो परसासन की पत्रकार क्यों बच रहे है क्यों सरकार मुगदमा लिखने किसी और की जुरत है तो दहार के सवालों में आज जिन सवालों के इर्थ गिर्द चरचा रहेगी उसमें पहला सवाल यही है कि SIT रिपोर्ट में बाबा की भूमिका पर चुपी क्यूं है? क्या सियासी रसूक के कारण भोले बाबा से पूछताच नहीं हुई है? क्या बाबा को बचाने के लिए आयोजकों को बली का बक्रा बनाया जा रहा है? क्या छोटे अधिकारियों पर कारवाई करते हुए इस केस को रफा दफा करने की एक कोशिश नजर आती है? स्वयम भू बाबा की जवाब देही आखिर तय क्यों नहीं हुई है? यह गंभीर सवाल है. प्रयांका गुपता कॉंग्रेस की प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ मौजूद है. प्रोफेसर मौजूद रहेंगे. सौरब दूबे राजनेतिक विशलेशक के तौर पर स्टूडियो में इस वक्त मौजूद है. और सुप्रीम कॉर्ट मेवकील हर्श दाहिया जो कि राजनेतिक विशलेशक के तौर पर भी भूमिका में रहते हैं. आपका भी हर्श बहुत-बहुत स्टागत करते हुए चर्चा की शिरवाद करते हुए सबसे पहला सवाल रोहित अगरबाल आपी से क्योंकि BGP मोजूद नहीं है और इसलिए क्योंकि आप BGP के साथ हैं यह सवाल आपसे बनता है हर तरफ यह सवाल हो रहा है कि आखर क्यूं बाबा को क्लीन चिट देने की को क्योंकि बाबा को बचाने काम सरकार का नहीं किसी भी अपरादी में ना उसका धर्म देखते हैं ना उसकी जाती देखते हैं हम सिफ अपराद देखते हैं SIT क्या है Special Investigation Team जब हमको एक बार किसी भी घटना पर यह लगता है कि पुलिस निस्पक चांट शायद ना कर पाए तो ऐसी स्तिती में SIT बनाई आती है और SIT एक प्राइमाफिसी रिपोर्ट देती है जो प्राइमाफिसी रिपोर्ट इस SIT ने दीबी है इस SIT की रिपोर्ट क सक्त कारवाई होगी और इतनी सक्त कारवाई होगी जो पुरा देश देखेगा और एक नजीर भी पेश की जाएगी तो इस लिए किसी बी निर्दोश को spr luck कर दे किसी को इनदर की खाली कोई व्यक्तिस अबाल कर दे किसी को पर अब्ला पहर जाते समय अगर कोई हाजसा हो जाएंगी क्या तो इस्तिती साफ है रोही तगरवाल जी एक बात मुझे समझाइए जरा आप आप मुझे दिल पर हाथ रखकर बताइए कि अपने आपको बेगुना साबित करना होता है ना किसी को या पहले ही उसको हम इंतजार करें कि आगे जब जाच गहन होगी उसके बाद हम देखेंगे मतलब साफ साफ आखो पर अगर आखों के सामने कुछ दिख रहा है तो उस पर क्या पट्टी बांग ली जाएगी और अगर प्रात्मिक जाच की मैं बात करऊं तो क्या प्रात्मिक जाच में बाबा को शामल नहीं किया जाना था मररकों नोटेज़ ब्लेंक Sharing यहां बिल्कुल बढ़ा को बोला गयान किया कि आके अपकर बयान DRज करवा या अगर अगर सुनिये सर नहीं ले रही है और जो जांच एंजनसीज वो अपना काम कर रही है अगर योगी आदितिनात ने कहा कि इस बात की गहन जाच होगी SIT तक जाच पहुँची SIT ने अपनी जाच की तो सबसे पहली नजर किसी भी आम आदमी की कहां पर रहेगी मुझे ये बताइए इतने लोगों की मौत हो गई सबसे पहले वो देखेगा कि भाई F.I.R. में किस का नाम है रोही जी आपकी सही बात को 100 फीसदी सही मैं कहूंगी 100 बार लेकिन अगर एक बात में मुझे कोई भी तूटी नजर आएगी तो मैं 100 बार उसको उस तूटी के साथ आपके सामने रखूंगी F.I.R. में नाम क्यों नहीं है First Information Report है ना किसका सचसंग था किसको लेकर आयोजन हुआ था किसकी बाते चल रही थी जो सुनने के लिए इतने सारे लोग पहुँचे कितने लोगों की Permission थी कितने लोग पहुँच गए और तू रिमाइंड यू रोहित अगरवाल ये बयान योगी अधितनात का है कि इस तरीके के नीजी आयोजनों में प्रशासन को घुसने नहीं दिया जाता है मैं उनका बयान कोट कर रही हूँ इस वक्त आपके सामने ऐसे लोगों का ओदा क्या इतना बड़ा है कि उनके आयोजनों में पुलिस प्रशासन एंट्री नहीं ले सकता अगर आप भी अपने घर में कोई आयोजन करेंगे तो पुलिस प्रशासन नहीं घुच सकता है यहाँ पर ओदे की कोई बात नहीं है मेरे घर पर डेल लाग लोग इकटा नहीं होंगे सर आप अंतर समझे है और जो आप अभी इस वक्त तुलना कर रहे है मेरे घर पर आजाएगा तो प्रशासन नहीं घुस पाएगा अरे प्रशासन से मैं पर्मिशन तो ले रही हूँ बताऊंगी ना उनको कि 10,000 लोग इखटा हो रहे है कि मैं बताऊंगी 10,000 लोग है और मेरे घर पर आजाएगे 1,5 लाग लोग प्लीज मुझे कंप्लीट तो करने दीजे देखी यही बात है कि हम अगर प्रशाशन से आप पर्मिशन लेने आते हो तो आपको देश का नागरिक मानते हुए जिबमेदार नागरिक मानते हुए आजमी ये मानता है कि जो आयोजक ने वहाँ पे नंबर्स दिये ये कहा गया लेकिन उससे दोगुनी संक्या वहाँ पर रही आप मेरी बात समझे रोहित अगरवाल जी मैं क्या कहना चाहती हूँ मेरा तातपर ये क्या है क्योंकि मैं यहाँ पर 121 लोगों की मौत की बात कर रही हूँ जो उस भगदर में मर गए जो आयोजन हुआ जिसके लिए इजाज़त मिली और उस इजाज़त देने में लूप होल्स थे तभी तो छे अधिकारियों को हटाया गया की नहीं हटाया गया ये बताइए मुझे पूनिमा जी मैं आपकी पीड़ा समझ सकता हूँ देखिए कोई भी व्यक्ति सम्वेदन शील व्यक्ति 121 मौतों के उपर इसी तरीके से उसका हिंदर रोएगा जैसे आज आपका रो रहा है इसी तरीके से वो गुस्सा करेगा जैसे आप कर रहे हो और इसके लिए संकार सम पर गाजगिरी है और इसी लिए कहा जा रहा है कि सारी की सारी गलती तो ये नीचे लेबल पे जो अधिकारी नहीं की हो सकती है बड़े लोगों की तो गलती हो ही नहीं सकती है मैं नहीं कह रही हूँ ये जिन को थोड़ी सी भी समझ है और इस मामले को लेकर सेंसिटिव है जहन में यही बात है और मैं आपको एक लेमान की सोच बता जाएगी उसको लेकर सवाल भी किये जाएंगे रोहित अग्रवाल आपके पास आती हूँ नावेद आयास साब ठीक है साब मैंने रोहित जी आपको इतना समय इसलिए दिया क्योंकि इस तमाम सवाल अभी आपके पास विपक्ष की तरफ से आएंगे आपका परस्पेक्टि विपक्ष को क्लियर होना चाहिए ताकि इस पर ख रखिये इनका नाम मत रखिये किसको किसकी पॉलिटिक सूट कर रही है किसका वोट बैंक है नाराज कर दिया तो दिक्कत हो जाएगी देख़े देख़े राजनीटिक चत्रिचाया जो है कैसे कैसे जाचो को पिरभावित करती है और कैसे कैसे वोडवेंक के लालख में किस तक σतरा की जाचो को बदल दिया जाता है या बचा लिया जाता है लोगों को ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है बहन जी की सीदे सला है किसी भी बाबा से ज़्यादा तेश के नागरीकों की जान है, तेश के गरिबों की जान है, तेश के कमजोर वर्क पाखंड और अन्दविश्वास में नहीं जाना चाहिए, बहन जी ने ये सला दी है और बहन जी की ये सला देश के सवीधान के पिरती एक अपना नदरिया है बहन जी का एक मिशन है जो बाबा सहाब भीमराव अंबिटकर जी भी कहा करते थे कि आप लोग जितने पाखंड और अंदरिश्वास में उल्जेंगे उतने अपने अधिकारों से अपने अपनी परेशानियों से दस्ते चले जाएंगे अपने अधिकारों से दूर होते जाएंगे ये बात बहन जी की बिल्कुल सोले आना सच है कि हमें इस तरह के पाखंड औ से चल रहा था क्या यह पाखन जिसकी हम बात कर रहे हैं जिस अंदविश्वास के नाम पे और यह जो भोले बाबा है यह तो दलितों का मसीह बताने वाले खुद को थे ना जो वहां पर लोग पहुंचते थे उसमें ज्यादा संख्या उन्हीं दलितों की थी ना उन्हीं परिवार बरबाद हुए जिन लोगों के मिड़ती हुई उनको दलित ना कहें उनको कुछी और ना उन्हें देखें वो देश के लोग थे वो देश के गरीब लोग थे अगर आप इस तरहां से उन्हें देखेंगे तो आपको देश की फिक्र होगी और जब देश की फिक्र होगी तो कोई बाबा किसी बाबा को बचाना चाहते हैं तो ये चीज भी दिखाई देगी इस तरह के आयोजक जहां बाबा के लोग अपनी परसनल टी में काम करती हैं उनका अपना स्टाफ होता है उनके अपने डोग होते हैं तो उने चीज का अनुमान होना चाहिए इतनी अ परिंपर करवाई की गई है ना उसे रिपोर्ट के आदार पर यह तो किया गया सरकार की तरफ से फॉरह Daisy रिपोर्ट आई चाहे और उसमें जो कहा गया था उसके आदार पर जिया गया 255 पन्रों की रिपोर्ट प्रियांका जी आपके पास आते हैं फिर बुबन भासकर जोशी जी आपके पास आउंगे प्रियांका जी बार-बार सवाल उठ रहा है कि S.I.T. रिपोर्ट में बाबा की भूमिका पर चुपी क्यों है ये मुझे लगता है कि आज की तारीक में मिलियन डॉलर क्वेस्चन है क्योंकि सिवाए अगर मैं माया वती जी को छोड़ दूं तो कोई भी खुल कर बाबा को लेकर कुछ नहीं कह रहा है कोई भी पार्टी ये नहीं कह रही कि भोले बाबा को सीधे तोर पर इसमें आरोपी बनाया जाए उस पर करवाई की जाए अभी तक भागा क्यों है इतने दिन हो गए लोकेशन नहीं ट्रेस हो पा रही है पकड़ा क्यों नहीं जा रहा है पुलिस प्रिशासन क्यों नहीं कर रहा है कुछ ये बाबा को लेकर सीधे तोर पर कुछ भी कहने से पार्टियां बच क्यों रही है तो मुझे लग रहे हैं किसासन बचान से पास है कुन बचा रहा है कौन बच रहा है ये पुरी तरीके से खिली सुल्डिये आप जिस रिपोर्ट की बात कर रही है वो रिपोर्ट पूरी तरीके से गोपनिय रखी गई उस रिपोर्ट को बनाने बालों पर पूरी जो है न इंक्वारी रखी गई कि उसे कौन मिलता है उसका कौन फोन अटेंड करता है अजब इतनी सिक्रेसी को रखी गई यह तो एक सब्सक्राइब के जो रख्रकाओं के जिम्मेदार है उनके जिम्मेदारी बनेगी उसे पूछाद है कि लिप कैसे गिरी और अरल्ट के प्रवक्ता है वो आपके भर पर पर एक्जामपल दे सकते हैं तो उसे कोई उमीद नहीं की जा सती कि वो कोई जवाब देंगे तूसर पूरी तरीके से ट्रांस्परेट रखा जाए ऐसा ना हो कि डेच का नंबर कुछ और हो और यहां पर दिखावे में 120, 120, 120, 120 के नंबर में ही कुछ गफला चलना हूँ ठीके पूसरी चीव में कि जिस तरह से छोटे अधिकारियों पर जो है गाज किरी है तो मैं पूछना च सब्सक्राइब बशच्णा है तो फिर भी पर जो संख्या है जो वहां पर लगाने चाहिए थे करभचारी जो वहां की विवस्ता को मैनेच करने के लिए वहां पर नमबर के प्रवक्ता होते तो सायद बेतर बता पाते है कि उसमें भी जोल चलना हूँ उसका भी exact नमबर न जो भुजूम की तैयारी प्रॉपर रही थी, वहां मैदान सपाट नहीं था, वहां पे कोई जो है आफायर की गाड़ियां होती है, वो भी नहीं थी मौजूद थी, एक गाड़ी वहां मौजूद थी, इतनी भीर के साथ में मिनमम पांसे च्छे गाड़िया महां पून ही चा करिए कूछित महां से कि वहांजर कम है, तो अब यांसा पॉइंकまぁ समझ गई क्योंकि आपने कहा की बहुत SID की जो रफी सकивается की तो रफ्राट आई है, उसमें ये clear लिखा गया है कि IO जपोंने तथियों को छेपा कर कारिक्रम के आयोजन की अनुमती ली इसमें ये भी लिखा गया है कि अधिकारियोंने कारिक्रम को गंभीरता से नहीं लिया जो वरिश्ट अधिकारी है उनको कोई जानकारी नहीं दी गई इसके साथ ही SIT ने जो अधिकारी उनके विरुद करवाई करने की बात इसमें की थी जिसके बाद 6 अधिकारी उनको सिस्पेंट भी कर दिया गया इसमें और भी बहुत सारी चीजें हैं जिनका जिक्र किया गया और मैं इसलिए आप से पूछ रही हूँ आप चाहें तो कम से कम अब आप ये कह सकते हैं कि बाबा दोशी है पूरे माजी हमारे नेता माननी अखलेश अदव जी ने जिस दिन घटना हुई उसी दिन बताने का काम करा ये सरकार का फेलियर है योगी सरकार का फेलियर है ये उनके एडमिशेशन का फेलियर है ये उनके लियू का फेलियर है इंटेलिजन्स का फेलियर है और मैं आपको बताना चाहता हूँ जब सरकार से परमीशन अपलाई कर दी जाती है तब से सरकार का उस कारिकम में इन्वा बच रहे हैं। बाबा पर पूछेंगे तो गला सुख जाएगा इनका रोई जी कई बहस कर चुके है शालीन लोगों की बहस है शालीन चैनल है पर आपके आदत इतनी वैसी हो गई है आपने हमेसा एक नियम बना रखा है आप घर से ही वो पानी पी के चलते हैं कि दूसरे जो पार्टी का समय है उसको भी आपने खाना है यह रोगदल की आदत नहीं है कि बहस को कैसे इंट्रप्ट करना जाए यह रोगदल को प्रॉपर टाइम मिल गया था अपने समय में बोलने का लोकिन वो बेखाल तुमें समाजवादी पार्टी के समय में घुसने का प्रयास करते हैं डिबेट क और बाकते हैं Fahrenheit आपी आदत भी आपकी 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 आप लिग्य में पूजत रहे हैं आपने क्यो शेकर करा? लुझा ही रहेकी है के नैं की स्सेबायी want to say आप बताईए देश को परदेश को आपकी सहभायी ता केबल मलाई खानता है परदेश जानना चाहता है क्यों नहीं कि रुपतार करा आज दो सारोपन आप है रोईता करवाल आज आप जवाब नहीं दे पा रहे हूं आज आपकी जवान सुख गई है क्योंकि सरकार आपकी है और आपकी सहभागीता है किया आपके लोगे वाठी चूरी या प्रेम यह तो तरुक्र के लें समय बहुत सीमित रहता है रोहित जी आप जानते हैं समय बहुत सीमित रहता है और कम से कम शुरवात में 4-5 सवाल लेके मैंने आपको भरपूर समय दिया आपसे उमीद रखती हूँ कि बाकी प्रवक्ताओं को बोलने का मौका देंगे भुवन भासकर जोशी जी अपनी बात को पूरा कीजिएगा और दूसरा ये कहते हुए कि चूडिया पहनना कोई कमजोरी की निशानी नहीं है ये बात मैं कई बार दोहरा चुकी हूँ और मुझे बहुत चुबती है ये बात मुझे बहुत चुडिया पहनने का क्या मतलब है फिर क्यूं आपके मुझे कैसे निकल गया आप कहेंगे मैं छोड़ दूँ आप कहेंगे पकड़ लो तो पकड़ लूँगी थोड़ी आप मुझे बताएंगे सर आपको भी तो अपनी जबान पर खाबू रखना चाहिए ना कि मुझे क्या बोलना और क्या नहीं बात को करिये मुद्धे पर आयet और मेरा सवाल था अब से गया और रहे जी प्लीज ग्राव कि जडिये और मूल तो कि इसको उसको गिरफतार करना है कौन सी क्या साइटी की जाच कमेटी हमने बनाई योगी सरकार ने बनाई रिपोर्ट सार्विजिनिक नहीं अभी भी हम लोग पहले रिपोर्ट का सार्विजिनिक हो जाए उसका अध्यन कर लें तब समाजबादी पार्टी कुछ कहेगी हमारे नेता इस प्रदेस के मुक्हेमंतरी रहे हैं इस विपक्ष के नेता रहें वर्तमान मैं सांशत हैं सविधानीक पतपे हैं हम गैर जिम्मेदारान भीहुर ने ज़रूर हैं पर उनकी प्रतिक्रिया आती है लेकिन बाबा का नाम गायाब हो जाता है तो यह किस पर आगा भी जरा रुकिए हम बताएंगे अरे विपक्ष में है ना आपको कुछ दिख रहा है आपको पूरे घटना क्रम में 121 लोगों की जान चली गई कुछ दिखता है आपको बाबा द बाबा या ना बाबा योगी जो से दिखता है कि नहीं किसका प्रवचंद चल रहा था वो दोशी दिखता है कि नहीं बोलेंगे आप नहीं बोलेंगे पुझे देती हूँ तो बहुत है उपकर देक हैं तो सपक्ष में है और होट बैंक पर बोलेंगे लेकिन इसमें Д dw flake तो चाहिए और उपकशनवा आप हो और बार तो हुग दो लिएक उप जाबतें काज़ना लिद में खेजिए रूसरे सब सदमा प्राइन ऐसे ले लेंगे गजब बात करते हैं अपना नहीं लेंगे लेकिन ये नाम नहीं ले पाएंगे लेकिन ये नाम ले या नाले मुझे उससे परक नहीं पड़ता है मैं सिर्फ यह समझना चाहती हूं कि सब कुछ दिखते हुए भी इंतजार किस बात का है नीचे इस तर की अधिकारियों को आप फॉरण सस्पेंट कर देतें क्यों क्यों कि एसाइटी में उस बात का जिक्र है बाबा कौन है कौन से वर्चस्व वला अद्वियंग देगे पुर्णिमा जी बाबा भूखा भाव का धनका भूखा नहीं और धनका भूखा जो फिर सो तो बाबा नहीं यह तो कभीर दास जी ने लिखाता कि इसका वर्तमान यूग से बाबा का नाम नहीं है आयोजक का नाम है लेकिन यह कहने वाला वो व्यक्ति वह बाबा था कि जाते समय मेरे पेरों की जो है वह धूलले लेना यह कहने वाला व्यक्ति था और अगर दूसरे किसी भी केस में होता तो इसकी आधार पर फ.I.R. माजा होता और निश्चित सब्सक्राइब करें तो इस प्रकार से आपने पैनल किसी ने भी जो है बाबा के बारे में एक शब्द जो है वो नहीं को ला चाहे वो कोई भी पार्टी हो सब्सक्राइब करनी चाहिए बहन कुमारी महावती की तारीफ करनी चाहिए वह पहली है बड़ी नेता है जिन्होंने इस पश्रूट से बोला लेकिन उनको छोड़कर के बागी सारे लोगों के मुण बंद हैं आप मुपर और अभी जीस प्रकार से आप देख रहे हैं को अग इनका बाबा है तो इनका वोड बंक इनको लगएगा कि हाजिया पर है चाहिए वह कोई भी क्राइम करता रहा है ऐसे भी समाजवादी पाटी जो है वह क्रिमनल पार्टी जानी जाती है यह लग करवाई के लिए नहीं जाने जाते हैं यो कर वाह करें प्रिंग कि पार्थी ना पटाएगा वे यह समाजमाज दूदी पार्दी में आप कासी लेगा चाहते हैं अप्रो में प्रोगी सब्दाइब मैं आप रहे होगी सब्सक्राइब करते हैं कि अपना लगध के घाएडा ओंप्रण्य के एक ते बाद से मैं हुए खरख से जिया शरम एक सेकिंड सर एक सिकिंड रुक जाए हर्श दया सबसे ज्यादा शर्म इस बात पर आनी चाहिए कि ये मुद्दा भी राजनीती से अचूता नहीं है आप 121 लोगों की मौत की बात करें लेकिन इस पर क्या हो रही है पॉलिटिक्स हो रही है बही हमारा एक वोट बैंक है खिसक ना जाए हम कैसे बाबा का नाम ले देंगे सबसे ज्यादा अनफॉर्चुनेट बात ये कि जिसका नाम खुल कर लेना चाहिए एक कोई नहीं है सिवाए मायावती को छोड़कर जो ये कहता हो कि बाबा ने क्या कांड कर दिया है पुर्निमा जी ये देश का सबसे बड़ा दुरभागया है कि वोट बैंक से आगे कोई भी पार्टी देख नहीं पाती मैं दाद देना चाहूंगा बहन मायावती जी का जिनों ने बड़े निडर होके बाबा का नाम लिया और अगर ये बाट ठीक है कि बाबा ने कहा है कि मेरी चरनों की दूल ले लेना तो बिलकुल बकायदा उनका F.I.R. में नाम होना चाहिए था और मैं एक और बात क्लियर कर दूँ जो ये S.I.T. के रिपोर्ट आई है ये प्रिलिम्नरी रिपोर्ट है ये कोई चारशीट नहीं है हमें चारशीट का वेट करना चाहिए मुझे बहुत ज़ादा यकीन है हो सकता है सरकार थोड़ा अभी वेट कर रही हो ताकि जो कानूनी स्थिती है ग्राउंड पे जो एक पब्लिक हर्मनी है वो डिस्टर्ब ना हो और चारशीट में बाबा का नाम आ जाए इस तरीके से इंक्वाइरी चल रही हो ताकि जो भरपूर सबूत है वो जुटा लिए जाए और फिर चारशीट में उनके नाम को इं चारशार नाम परिब्द करें लिए तो कहा गया कि यह प्राइवट इवेंट है देखिए जहां पे हजारों लाखों लोग इख्टे होते हैं चाहे वो किसी प्राइवेटर पर्सन की अकरोंड इसे उनके खाüstİ था जाए तो यह जो छे लोग सऍपैंड हूए है यह बहुत अच्छी है हमें इसको welcome करना चाहिए क्योंकि कहीं ना कहीं local administration की deal रही जो ये anticipate नहीं कर पाए कितने जादा लोग आएंगे साइटी रिपोर्ट क्लियर कह रही है बेरिकेडिंग नहीं थी कोई भी proper arrangements नहीं थे वहापे एक और important बात हर्श दया जिसका जिक्र है इसमें मैं जरा headlines के लिए actually जाना चाहती हूँ और उसके बाद वापस आप से इसको लेकर मैं और details लोगी इसमें इस बात का भी जिक्र है कि जो आयोजन करता थे उन्होंने पुलिस के साथ दुर्वियभार किया इसमें ये भी लिखा गया है कि जो इस्थानिये पुलिस थी जब वो कारकरम स्थल का निरीक्षन करने के लिए पहुँची तो उनको रोकने की भी कोशिश की गई जो सेवादार थे उन्होंने पुलिस को रोकने की तमाम कोशिशे की इसका भी जिक्रिस में किया गया है पुछ दाया एक बार फिर से आपके पास लोटना जाओंगे और इसके साथ मैं जरा इसके कानूनी आंगल भी समझना चाहती हूँ आगसे अगर कोई भी एक इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि अगर कोई भी ऐसा एक होता है जिससे पब्लिक सेवटी या किसी की लाइफ एंडेंजर की जाती है तो उस पर कारवाई कर सकती है पुलिस अगर पुलिस को वहाँ पे आयोजब जो थे अंदर नहीं गुसने दे रहे थे उनको तभी डिटेंग कर लेना चाहिए था या अरेस्ट कर लेना चाहिए था वो एक पब्लिक सर्वेंट को अपनी ड्यूटी नहीं करने दे रहे और जहां पे जैसे कि मैंने पहले का पुरनेमा जी कोई भी इवेंट जिसमें हजारों लोग इखटा होंगे और यहां पे जो लोग अटेंड कर रहे हैं उनकी जान को कोई खत्रा होता है क्योंकि और जो हर्ष दाया की तरफ से किया गया रोई तग्रवाल जी आपकी प्रतिक्रिया उस पर लेना चाहूंगी क्योंकि मैंने उनसे सियास उनसे मैंने कानूनी अंगल इसलिए समझने की कूश की क्यों अगर हम राजनीती कर रहे होते हैं तो हमारी लिए तो सबसे आसान था कि बाबा को जिल में डाल तो दूसरी नहीं का नरे हैं तो मूझए閥 सम्झे treaties के राजनेती कुश कुशोच समाच तो अगर हमको गोडवैंक राजनीति करनी होती है एक्षन में दिखने ना हैग Арग हम मैं और इसिलिए को सबसे हैं है, मतलब ये है की जो आज आप आप सवाल पूछ रहmayın है दो वन्हें वहां को करने दीजें राजनीति है मैं तो पूछूँगी न, सरकार क्या कर रही है, या प्रशासन क्या कर रहा है, आप जो सवाल पूछ रही हैं, बिल्कुल सही सवाल है, और S.I.T. ने गहनता से जाच किये, और उसकी जाच का जो एक बिंदू है, वो ये भी है कि इसके अंदर साजिश इंकार नहीं किया जा स सकता है और इसमें और गहन जाच की जारitt है बहुवन भासकर जी आपकी बात का जवाब देना चा रहा है, बहुवन जी आपकी बात का जवाब देना का जैखने。 पाप हो जाएगा यहां भुबन बासकर जी अचनक से घुस्टा होगा नहीं घबरा गई उस घबराट में मुझे आसी आ गई एक सिकंद रूह जी प्लीज बीच में नहीं से रोई जी बीच में मुझे एक एक कॉमेंट लेके फिर क्लोस करना होगा समय नहीं है इसलिए मैं उसको वेस्ट नहीं करना चाहती प्लीज रोई जी पूरा देश जानता है कि बाबाओं के सरपरस्तिक इनके हातों में है भारती जन्ता पार्टी और उनके ऐलाइंस किस परकार बाबाओं को लेकिन क्या हम यह मानने कि अगर आसा राम भापू के हां मानने परधान मंतरी चलेगे तो उनमें उनके गुणा आ जाएंगे वो उनका काम है उनका प्रोफाइल है कि वो अगर किसी ने आयूजन करा तो वहाँ जाएगे इस तरह की बात रोई रखनवाल जी एक नेशनल च योटिस जिने काओ तो बिलकुल, बिलकुल, बॉला उनना जाय से बाबा, को बाबा बचा रहे हैं, इस मुद्ध पर मीडिया को आना चाहिए, बाबा का बचाओ, वह रॉशनितिक आपके रहे हैं, वहर राजनितिक स्वार्थ कि स्वार्थ की नेगर रहे हैं।ициं कि बाब प्रिशात्निक लापरवाई हो प्रिशात्निक लापरवाई के साथ साथ आयोजगों की लापरवाई हो और उसका सबसे बड़ा जिम्मेदार जिसको बहेंजी ने फोकस किया कि पाखंड और अंद्विश्वास को बढ़ावा देने वाली चीजे ना देश हित में हैं ना जन हित में हैं और अब तो देश के गरीव और कमजोर वर्क के अभी अड़ी से जादा जोगों की जो है इस भगदढ में जो मिलंझी हुई है मिलंझी नहीं है उसके एक अला की आयोजग को का सट है मैं तो मानता हूं कैसे आईयोजनों में जो लोग इस तरह के आईयोजन कराते हैं उन आईयोजनों में सरकार को जब पहले से ही एक रिपोर्ट दी जाती है कि हम ऐसा आयोजन करने जा रहे हैं तो उनकी इंटेलिजेंस क्या कर रही होती है नहीं तो अभी तक जो सरकार ने करवाई की आयास साथ आप उससे खुश नहीं है मुक्या आयोजन करता हो या बाकी अधिकारों को हटाया गया हो या जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया हो आपको सरकार ततपर नजर नहीं आती है करवाई के लिए पहली ही FIR में सरकार जो है बाबा के पिरती अपनी नर्मी दिखाती है बाबा को बचाने का प्रियास करती है तो यूँकर वारती जन्ता पारिटी का मिज़ास है यह जल्दी से रोह जी आपकी बाद का जवाब देना चारा है फिर उसके बाद प्रियाका जी आपके पास आती हो कोई भी FIR होती है तो वह फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट होती है वो आयोजग के ऊपर ही होती है क्योंकि बिना किसी इंक्वाइरी के किसी का भी नाम ऐसे नहीं डालाया सकता रोहिट जी कहावट सुनिये आपने बड़ी मचली जो है वो हमेशा छोटी मचलियों को खा जाती है सुनिये यह कहावट आपने मुझे तो ऐसा लगता है साब कि बड़ी का बखरा बना दिया गया आयोजग को प्रोटी के उन पर करवाई हुई और बिल्कुल होनी चाहिए क्योंकि वही आयोजग करता थे लेकिन बाबा यह बहुत समवेधन चीलता और गंवीरता की उमीद की जाती है उतनी समवेधन चीलता अच्छा एक बाब बताईए रोइत अगरवाल जी फिर उसके बाद मैं लोटती हूँ बाकी मैमानों के पास रोइत साब यह बताईए मुझे जरा कि आप हम इतने भी सक्षम नहीं है कि लोकेशन ट्रेस कर पाएं बाबा की कोई पूर्णिमा जी सब कुछ किया जा रहा है अगर कोई रहा है मैंने आपको पहले चरण में भी चीज बोली थी कि बाबा अगर बाबा अप्सकॉंडिंग है तो उसको धूंडा भी जाएगा उससे पुश्टाश भी होगा है या अगर है सर कन्फ्यूजन है इसमें नहीं बि दोशी साबित नहीं हुआ है कोट में पर है ना जेल में पीछे वो भी जाज के दाइरे में तो आरोपी और दोशी के बीच का अंतर मुझे पता है सर आरोपी और दोशी के बीच का अंतर मुझे पता है मैं तो यह पूछ रही हूं कि अगर जाज की जद में बाबा है तो हम इतने भी सक्षम नहीं है कि उसकी location को पता कर पाएं नहीं नहीं हम पूरी तरीके से सक्षम हैं पूरी माजी आप निश्चिंद रहें शरकात पे विश्वाद रखें निश्चिंद आप अगर निश्चिंद किसी को रहने के लिए कहना चाहते हैं तो मुझसे ज्यादा आप बोलिया उन 121 लोगों के परिवारों को मैं बार बार इस बात का जिक्र करती हूँ कि कोई उस दो साल तीन साल की बच्ची को जाके अपनी निश्चिंदी दिखाए कोई उस माबाप को जाकर निश्चिंदी दिखाए जिनका पांच साल का बच्चा गायब है बगदर में मर चुका है जिसके बारे में कोई जानकारी नहीं है आप जाकर उन 121 परिवार वालों से निश्चिंदी रखने को बोली है ना रख लेंगी अगर इतना ही पेशन्स लेवल सबका हो तो बहते हैं इसलिए उसमें और ज्यादा गंभीरता की दर्कार है ना नहीं किया सकती और दुफद होने के साथ साथ इस बात को इस सवाल को फिर से प्यादा करती है कि आम लोगों का जीवन इतना सस्ता हो गया है क्या प्रियंका गुपता जी देखिए पूर डिवाजे अभी यहां अन्दे विष्वास की बात चल रहे है तो अन्दे विष्वास ते से प्रथान मंत्री खुद ही कहते हैं कि वो बाइलाजिकल नहीं है उनका डारेक्ट बाट से कनेक्शन है तो फिर आगे किसको आप रोकिएगा और किसको आप टोकि देनाग जी उन्होंने तो फोन तरके बताया थे कि वह एक्शन लेंगे तो इनी इनी तो पर सारा ठीका फोन दीजिए ना रिपोर्ट आईये अब प्रारंबिक रिपोर्ट है अगर जानकारी नहीं को कम से कम वहां जाकर आप बोलिए आप बोलिए चैनल पर बाबाजी में आप बोल दीजिए हम तो सुरू से कह रहे हैं तो अखिले साथी है इनके इनसे आप अपिल करिये अखिले से अपिल करिये उत्तर बड़ी पार्टी है कि वह जाकर करके भाइया लिख्वाए बाबाब के खिलाब एक तो लिख्वा सकती है अगर सरकार नहीं अपना काम कर र वो अटर बादी और खुना कि एंधी अपरवाड़ी और जैन नहीं पराफिसक्रा ओंगा सिर्दने तो लिख्वाराथी आप असे तो यह जो नहीं किया है तो हम अपिछा रहते है अग्सा कर्ता है कि बाबाब तो ए पर और अवर्क नहीं हो आप तो सुरुअ बाब भीत सब्सक्राइब पर्मिशन में लूपोल थे ना लेकिन सब्सक्राइब जल्दी से आपका एक क्लोजिंग कमेंट लूँगी सर्थ हर्षी हमें पूरे देश को अंधभक्ति पाकंड और अध्यात्म में डिफरेंस करना सीखना पड़ेगा अध्यात्मिक जैसे मैं बात करूं तो एक बड़े फेमस महराज है प्रेमानन जी वो इतनी अच्छी अध्यात्म की बाते करते हैं उनको सुनके बड़ा अच्छा लगता है अप उनके कभी भी वो देखिएगा थोड़े बहुत लोग बैठे होते हैं या उनका कोई कारेकरम भी होता है बड़े ही सही उसका आयोजन बड़ा अच्छा होता है तो यह जो अंधभक्ती है यह देश में से हमें खतम करनी पड़ेगी और पुलिस को अपनी जिम्मेवारी समझनी पड़ेगी कि कोई भी ऐसा बड़ा आयोजन होता है उनकी पूरी पूरी जिम्मेवारी बनती है लोगों की वहाँ पे सेप्टी की और यह बहना नहीं चल सकता कि वह प्राइवेट इवेंट था हमें अंदर नहीं गुसने दिया गया अगर आपको अंदर नहीं गुसने देना तो आप इसको कैंसर की कि स्वयंभू बाबा की जवाब देही तै होनी चाहिए समय लेकर हो जब होना है हो लेकिन होनी जरूरी ह और इस तरीके के आयोजन पर रोहित अगरवाल जी सरकार को सोचना चाहिए कि आगे इस तरीके के आयोजन हो तो क्या एक्स्ट्रा अलर्ट प्रशासन को रहने की जरूरत है क्या ज्यादा सकती प्रशासन को दिखाने की जरूरत है या ऐसे आयोजनों पर पूरी तरीके से लगाने की जरूरत है ये बनाव भी उस सिस्टम में उस स्ट्रक्चर में करने की जरूरत इस हादसे के बाद कम से कम नजर आती है बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का चर्चा का हिस्सा बनने के लिए दहार में आज के लिए फिलाल इतना ही